श्रोताओं, हम सभी ऐसे प्रयास करते हैं जिससे हम हमारे परिवार के सभी सदस्य शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रहें। लेकिन कभी-कभी कुछ तकलीफें, कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो जन्म के साथ ही मिलती हैं या फिर अनुवांशिक होती हैं। श्रोताओं, ऑटिज्म भी एक ऐसा ही रोग है। इससे पीड़ित बच्चों का विकास धीरे होता है और ये रोग बच्चे के मानसिक विकास को भी रोक सकता है। ऑटिज्म के बारे में और अधिक विस्तार से जानकारी लेने के लिए आज हमने स्टूडियोज में आमंत्रित किया है Dr Rashmi Moghe जी को। रश्मि जी, आपका स्वागत करते हैं।
नमस्कार, मैं ऑटिस्टिक बच्चों के इलाज के क्षेत्र में कार्यरत हूँ।
तो जैसा कि आपने बताया कि ऑटिस्टिक बच्चों के साथ आप काम करती हैं, तो सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे कि ऑटिज्म क्या होता है।
विकास के साथ जो समस्याएं जुड़ी हैं बच्चे के विकास के साथ में न्यूरोनल, ये बेसिकली एक सोशियो कम्युनिकेटिव डिसऑर्डर है, यानी कि इसमें बच्चे में लोगों से घुलने मिलने में, बातचीत करने में दिक्कत होती है। और इसके अलावा जो है ना, इसका दूसरा क्राइटेरिया है रेस्ट्रिक्टेड एंड रिपीटेटिव बिहेवियर, यानी कि इसमें जो बच्चे के शौक हैं, उसकी वो रुचियां वो सीमित होती है, एक ही चीज को बार बार करना। तो बेसिकली ये सोशियो कम्युनिकेटिव मतलब सोशल, लोगों से मिलने जुलने में दिक्कत और बातचीत करने में दिक्कत, और जो सोचने समझने का तरीका है वो अलग रहता है।
तो क्या कारण हो सकते हैं ऑटिज्म के? क्या ये वंशानुगत होता है या फिर प्रेगनेंसी टाइम में माँ में किसी चीज की कमी होने के कारण हो सकता है? क्या कारण है इसके?
जी, अभी तक ऑटिज्म का ठीक ठीक कारण खोजा नहीं जा सका है, इसके ऊपर अभी कार्य चल रहा है। दुनिया में जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं जैसे अमेरिका और दूसरे ना यूरोप के कुछ देश, इसमें बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। तो अभी कोई बहुत ठीक कारण पता नहीं चला है। केवल पंद्रह प्रतिशत बच्चों में कोई सिंड्रोम होता है, जेनेटिक सिंड्रोम, जिसकी वजह से उसमें ऑटिज्म जैसे लक्षण होते हैं। लेकिन बाकी पचासी प्रतिशत बच्चों में ये कारण माँ के जब गर्भ में रहता है बच्चा, उस समय कुछ जीन जेनेटिक जो म्यूटेशन ऑन ऑफ होना, कुछ ऑटो इम्यून दिक्कत होना, इसकी वजह से ये हो सकता है। आजकल ऑटो इम्यून डिसऑर्डर की तरफ काफी रिसर्च चल रहा है कि माता के शरीर में कुछ एंटीबॉडीज गर्भावस्था में बन जाती है जो कि बच्चे के जो भ्रूण जो रहता है उसके मस्तिष्क पर असर करती है, जिसकी वजह से वो एबरेंट मतलब उसका विकास होता है, नॉर्मल नहीं होता है।
जी।
अलग जो कारण है कि माता पिता की बहुत ज्यादा उम्र है, अगर माता की ओबेसिटी यानी मोटापा, डायबिटीज, और इसके अलावा यदि कोई टॉक्सिक एक्सपोजर हुआ है, आजकल पॉल्यूशन को भी एक महत्वपूर्ण कारण गिना जा रहा है, लेकिन एग्जैक्ट कारण क्या है वो अभी ज्ञात नहीं है।
तो इसके जो शुरुआती लक्षण वो क्या होते हैं? कैसे पहचाना जा सकता है कि बच्चा ऑटिस्टिक है?
ये बहुत अच्छा सवाल किया आपने, क्योंकि बच्चे के शुरुआती लक्षण जानना सबसे ज्यादा जरूरी है। तो हम इनको तीन चार भागों में बांट लेते हैं। ज्यादातर माता पिता को ऐसा तब लगना शुरू होता है कि हमारे बच्चे को कुछ दिक्कत है जब वो देखते हैं कि उसकी वाणी का विकास ठीक से नहीं हो रहा है। तो सबसे पहला लक्षण ज्यादातर माता पिता नोटिस करते हैं कि बच्चा बोलता नहीं है, ये करके आते हैं। लेकिन जब हम असेस करते हैं तो बच्चा बोलता नहीं के अलावा वो समझता भी नहीं है। और वो पॉइंट नहीं करता है। पॉइंट नहीं करना है बहुत महत्वपूर्ण चीज है कि बच्चा किसी चीज को इंगित नहीं करता है कि ये चाहिए करके, बोलता तो है नहीं, इंगित भी नहीं करता। उसको कोई चीज चाहिए रहती है तो वहां मम्मी पापा को ले जाके खड़ा कर देगा, खींच के ले जाएगा। इसके अलावा है ना, बच्चा जनरली अपने में मगन रहता है, उसका नाम बुलाओ उसका ध्यान नहीं है, जवाब नहीं देगी बच्ची। ये सोशलाइजेशन से जुड़ी हुई दिक्कतें, जैसे कि लोग आते जाते कोई फर्क नहीं पड़ता है, लोगों से आंखें जो मिलाना, लोगों के साथ मिक्स होना, सोशल स्माइल देना, इनमें दिक्कत होती है। इसके अलावा जैसे बच्चा जो रेस्ट्रिक्टेड और रिपीटेटिव जो बिहेवियर है उसमें कि नॉर्मली नहीं खेलता है, जैसे बच्चे खेलेंगे कि डॉल लेंगे तो उसको कंघी करेंगे, ब्रश कराएंगे, ये नहीं, ये जनरली खिलौनों के चक्का को घुमाते रहेंगे, एक लाइन में ना चीजों को जमाएंगे, किसी एक चीज के प्रति ऑब्सेशन होगा, है ना, एक ही बात को कभी कभी एक ही शब्द को बार बार बोलेंगे। इसके अलावा दूसरे लक्षणों में जैसे कई बच्चे बहुत ओवर एक्टिव होते हैं, इधर से उधर दौड़ते रहना, खतरे का कोई अंदाज नहीं होना, कहीं भी कूद जाना। इसके अलावा सेंसरी लक्षण भी होते हैं, तेज आवाजों से डर जाना, कान बंद कर लेना, खुरदुरे कपड़े नहीं पहन पाना, दर्द के प्रति या तो अधिक संवेदनशीलता है या कम संवेदनशीलता है। ओवरऑल आप देखेंगे तो ये बच्चे जो है आपको इनमें दिखेगा कि सेंस की भी कमी है। मतलब एक जो नॉर्मल बच्चा दो साल तीन साल तक काफी कुछ बोलने, समझने, व्यवहार करने, रिस्पॉन्ड करने लगता है, उनसे ये बच्चे आपको अलग दिखने लगते हैं। और इसका डायग्नोसिस अनुभवी मनोचिकित्सक जो है वो बहुत जल्दी कर सकते हैं। आजकल बहुत बढ़िया स्केल्स, एमचेट वगैरह आदि उपलब्ध है जिनसे ना स्क्रीनिंग की जा सकती है। लेकिन और ये बहुत जरूरी है कि माता पिता बच्चे को जल्दी से जल्दी लाएं, जल्दी से जल्दी इसका डायग्नोसिस हो, क्योंकि हम जितना जल्दी इसका डायग्नोसिस करके ट्रीटमेंट और थेरेपी शुरू करेंगे उतना ही बढ़िया प्रोग्नोसिस है। इवन कुछ बच्चे जो है एकदम नॉर्मल भी हो सकते हैं इसमें।
मैं यही पूछना चाह रही थी कि क्या ऐसे बच्चों का इलाज संभव है और अगर है तो कैसे?
बिल्कुल संभव है इन बच्चों का इलाज। देखिए ऑटिज्म का क्या कि कोई क्योर नहीं है, क्योंकि ये न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर है, तो ये part and parcel of the personality आप समझिए।
ओके।
लेकिन जो इससे जो दिक्कतें होती हैं इसकी जो वजह से, उनको हम ठीक कर सकते हैं। दो तरीके का ट्रीटमेंट है, एक तो मेडिकल ट्रीटमेंट है और दूसरा ट्रीटमेंट है थेरेपीज। तो मेडिकल ट्रीटमेंट इन बच्चों में हम दवाइयों से करते हैं, ज्यादातर साइकियाट्रिक दवाइयाँ, कुछ न्यूट्रास्यूटिकल्स, मल्टीविटामिन्स भी इस्तेमाल होते हैं। मेडिकल ट्रीटमेंट हम इसके लिए करते हैं जो ये बच्चे बहुत एकदम दौड़ना, भागना, अटेंशन कंसंट्रेशन में कमी रहती है, बिल्कुल हाइपर हो जाना, गुस्सा करना, चिड़चिड़ करना, टेम्पर टेंट्रम्स करना, इसमें भी फायदा देता है।
हाइपर हो जाना।
बच्चों में एंजाइटी होती है और आगे चल के कुछ ओसीडी टाइप के लक्षण भी हो सकते हैं, तो उसके लिए ना ये मदद करती हैं। और इसके अलावा ना कुछ बच्चों में सीजर डिसऑर्डर यानी कि फिट्स आना, मिर्गी के दौरे आना भी हो सकता है, तो उनमें ये दवाइयां काम करती हैं जो कि बच्चे के नॉर्मल मानसिक विकास होने में मदद करती है। इसके अलावा जो न्यूट्रास्यूटिकल्स मेडिसिन वगैरह देते हैं उसमें बच्चे में बोलने की क्षमता का विकास, वाणी विकास, बुद्धि विकास, उसमें भी उसका ना कुछ रिसर्च में देखा गया है उपयोगी। दूसरा जो ट्रीटमेंट है वो है थेरेपीज। तो थेरेपीज इसमें किस तरीके की दी जाती है, इसमें कई तरह के ना early start Denver model, TEACCH और एबीए यानी कि अप्लाइड बिहेवियर एनालिसिस से ना जो उकला ने किया है, इस तरीके के कई थेरेपी मॉडल्स अवेलेबल हैं। इसमें एबीए नाम की जो थेरेपी है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव पाई गई है क्लिनिकल ट्रायल्स में, जिसमें कि है ना कई बच्चों को सिंपल टास्क से ना सिखाकर उनको है ना कॉम्प्लेक्स टास्क तक सिखाया जाता है। इसके बहुत अच्छे परिणाम देखे गए हैं। इसके अलावा बच्चों में ऑक्यूपेशनल थेरेपी, जिसमें कि बच्चों का सेंसरी इंटीग्रेशन किया जाता है, क्योंकि जिससे नॉर्मल विकास होता है, क्योंकि कई बच्चे ना इसमें टो वॉकिंग करते हैं, हाथ जोर जोर से हिलाना, हैंड फ्लैपिंग, जो उनको सेंसरी दिक्कतें होती हैं, चबा नहीं पाते हैं ढंग से, खाने में बहुत चूजी रहते हैं, तो उनमें सेंसरी इंटीग्रेशन थेरेपी और दूसरी ऑक्यूपेशनल थेरेपी हाइपर एक्टिविटी में भी मदद करती है। इसके अलावा स्पीच थेरेपी, स्पीच थेरेपी इसमें बच्चे के न केवल बोलने पर बल्कि समझने पर भी फोकस करना चाहिए, है ना, क्योंकि उन्हें समझने में भी दिक्कत होती है। और इसके अलावा स्पेशल एजुकेशन बहुत जरूरी रहती है। इन बच्चों को जनरली वन टू वन दी जाए, क्योंकि ये विजुअल लर्नर्स रहते हैं, यानी कि देख कर ज्यादा सीखते हैं, क्योंकि इनको समझने बोलने में थोड़ी दिक्कत होती है।
जी।
तो स्पेशल एजुकेटर्स जो होते हैं इनको विजुअल एड्स की सहायता से पढ़ाते हैं, लिखाते हैं और अच्छा मतलब इसमें अच्छा इंप्रूवमेंट आ सकता है। एक मैं महत्वपूर्ण बात यहाँ क्लियर करना चाहूंगी कि ऑटिज्म और मेंटल रिटार्डेशन, जिसे कि इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी कहते हैं, ये दो अलग अलग स्थितियां हैं।
जी।
हाँ, 30 से 40 प्रतिशत ऑटिस्टिक बच्चों में इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी और ऑटिज्म साथ में को एग्जिस्ट करता है, है ना। तो इन केसेस में फिर प्रोग्नोसिस यानी कि आगे भविष्य वगैरह वो थोड़ा सा उतना अच्छा नहीं होता। लेकिन ऑटिज्म के बहुत से केसेस में नॉर्मल इंटेलिजेंस होती है, इनफैक्ट कई कुछ एक परसेंटेज में अबव एवरेज रहती है, जिसे कि सेवेंट सिंड्रोम कहा जाता है। उसमें ऑटिस्टिक जो बच्चे रहते हैं उनमें किसी एक खास स्किल में बहुत अधिक प्रवीणता रहती है। म्यूजिकल एबिलिटी हो सकती है, न्यूमेरिकल एबिलिटी हो सकती है गणित में या किसी भी इसमें, तो है ना वो जीनियस हो सकते हैं अपने इसमें।
जी।
तो अगर आप शुरू से बच्चे का इलाज और थेरेपी कराते हैं तो अच्छा इंप्रूवमेंट आने की संभावना रहती है। हम जितना लेट करते हैं फिर कठिन होती जाती है।
जैसा कि आपने बताया कि ऑटिज्म का जो इलाज होता है वो थेरेपी और दवाएं दोनों से होता है, तो इसकी जो दवाइयां हैं क्या उनके कोई साइड इफेक्ट्स होते हैं या किसी तरह का नुकसान करती हैं?
जी। बहुत बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा है अर्चना जी, क्योंकि ज्यादातर जो लोग हैं वो ये समझते हैं कि जो साइकियाट्रिक दवाएं दी जाती हैं वो बड़ी खतरनाक रहती हैं, डेंजरस रहती हैं और कई इनमें भ्रम है कि बच्चा सोता ही रहता है। तो अर्चना जी ऐसा नहीं है। ऑटिज्म में हम साइकियाट्रिक दवाएं यूज करते हैं, वो बाकी सब दवाओं जैसी ही रहती हैं। ये भी साइकियाट्री भी मॉडर्न मेडिसिन की ही एक ब्रांच है, है ना। हम जिस तरीके से टाइफॉइड, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज के लिए दवाइयां रहते हैं, सबके पॉसिबल साइड इफेक्ट तो हर दवाई के रहते हैं ना। तो हम अपने आप को उन दवाइयों के लाभों से वंचित तो नहीं करते हैं। तो उतनी ही उसी प्रकार की कुछ रिस्क जो साइकेट्रिक मेडिकेशन हैं उसमें भी रहती है। जनरली इनसे जो साइड इफेक्ट्स रहते हैं, शुरुआत में थोड़ा ज्यादा नींद आना, कई बार कुछ वजन बढ़ना, इस प्रकार की शिकायतें हो सकती है जिसकी हम मॉनिटरिंग करते हैं। और अब क्या इतनी अच्छी नई नई दवाइयां आ गई हैं, पहले इतनी अवेलेबिलिटी नहीं थी, अब बहुत अच्छी अच्छी दवाइयां आ गई हैं। और हम रिस्क बेनिफिट अगर हम असेस करें तो फायदे बहुत ज्यादा हैं, रिस्क बहुत कम है। और हम जब बाकी बीमारियों में हम रिस्क लेते हैं ना दवाइयां देने की, तो हम इसमें क्यों नहीं, हम बच्चे को वंचित क्यों करें उसके लाभों से।
जी जी गुड।
और अल्टीमेटली अगर आप शुरू में नहीं दोगे तो बाद में देनी पड़ेंगी वो।
इस तरह के बच्चों को हम स्पेशल चाइल्ड कह सकते हैं।
बिल्कुल।
तो पेरेंट्स को, समाज को और जहां वह स्कूल जा रहे हैं वहां परिवार को किस तरह से इनके साथ व्यवहार करना चाहिए?
देखिए क्या होता है कि एक कहावत है, it takes a village to raise an autistic child. ना तो समाज में इतनी जागृति है, ना ही ये ना मतलब स्कूल में अभी इतनी जागृति नहीं आई है। तो ऑटिस्टिक बच्चों के माता पिता ना बड़े अकेले पड़ जाते हैं, वो ही सारा रिसर्च करते हैं और जनरली इन बच्चों के साथ में इनको स्कूल से एडमिशन देने में भी मना ही करते हैं, जबकि राइट टू एजुकेशन एक्ट के हिसाब से इन बच्चों को भी स्कूल में एडमिशन लेने का अधिकार है। साथ में आप एड भेजें उनके, क्योंकि ऑटिज्म बढ़ता ही जा रहा है, इसका प्रिविलेंस बढ़ता ही जा रहा है, तो बहुत से बच्चे ऑटिस्टिक है, थोड़ा स्कूल सेंसिटाइज करें इन बच्चों के लिए। जो स्पेशल एजुकेटर है, कंपल्शन है सीबीएसई की तरफ से कि आपको स्पेशल एजुकेटर स्कूल में रखना है, वो रखें। ये बच्चे बहुत अच्छा कर सकते हैं अगर इन्हें ना प्रॉपर गाइडेंस और थेरेपी मिले। दूसरे, माता पिता डिनायल मोड में ना रहें। माता पिता डिनायल मोड में रहते कि नहीं हमारे बच्चे को कुछ नहीं है, बिल्कुल ठीक हो जाएगा कुछ समय में, तो वो ना करें। जल्दी से जल्दी है ना proper diagnosis, proper scaling, testing करा के एक्सेप्ट करें, फटाफट ट्रीटमेंट थेरेपी शुरू करें, बच्चे को है ना मेडिकेशन और थेरेपी के लाभों से वंचित।